Hey what's up guys, welcome back to my channel technical Akbar 07। आज हम बात करेंगे Voyager Vpn एप्लीकेशन के बारे में। वैसे तो इस एप्लीकेशन को एक लाख से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड कर रखा है और ये एप्लीकेशन अभी हाल ही में रिलीज हुआ दोस्तों 9 अगस्त 2024 में और 15 अगस्त 2024 को अपडेट भी कर दिया गया है। अब क्या ये एप्लीकेशन कैसे इसका इस्तेमाल करेगी, क्या क्या फ़ायदे इससे होने वाले, क्या क्या नुकसान हो गए। अगर आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है तो वीडियो को आखिर तक के जरूर देखें, क्योंकि बहुत से लोगों ने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया लेकिन इस्तेमाल करने का प्रॉपर तरीका ना होने के कारण उनको आगे जाके प्रॉब्लम्स हो रही है। तो चलिए सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको सारी जानकारी यहाँ पे अच्छे समझाते हैं, ताकि आप इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते टाइम कोई भी गलती ना करें, क्योंकि बहुत से लोग गलतियाँ कर देते हैं और आगे जाके उनको प्रॉब्लम होती है। साथ ही साथ मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने इस एप्लीकेशन को कहाँ से और क्यों डाउनलोड किया है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि बहुत से लोगों ने डाउनलोड किया है और उनको यूज़ नहीं करते आ रहा है। सिंपल एप्लीकेशन ओपन करोगे तो यहाँ पे आपके सामने डायरेक्टली यहाँ पे इनएक्टिव वाला ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो एक्टिव हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्लिक नहीं करना है और ना ही ये लेट स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको ऑटो चूज वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कनेक्शन रिक्वेस्ट आएगी, या फिर आपको ये फर्स्ट वाले ऑप्शन पे जाना है। इस पर आप क्लिक करोगे तो लोकेशन ऑटो, असबर्न, शिकागो, सिडनी, डलास और अलग अलग कंट्रीज देखने के लिए मिलेगी। इनमें से किसी एक को आपको चूज़ करना है। अब देखो दोस्तों, पहले डिपेंड करते हैं कि आप इससे क्या करना चाहते हो, उसके हिसाब से आपको क्लिक करना है। अगर आप किसी भी, भी क्लिक करोगे तो ऐसा नहीं होता दोस्तों। अगर आप live streaming, gaming, video editing या फोटो एडिटिंग करना चाहते हो तो आप किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा अगर कोई और काम करोगे तो मुझे नहीं पता कि आपको कौन आ, क्या करना चाहते हो, तो इसी हिसाब से आपको क्लिक करना होता है। तो फिलहाल मैं डलास पे क्लिक करता हूँ। जैसे हमने क्लिक किया तो कनेक्शन रिक्वेस्ट आ गई है, तो ओके कर देना है। ओके करने के बाद डायरेक्टली कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाता है और कनेक्ट भी हो जाता है। वैसे तो इस एप्लीकेशन से बहुत सारे काम किए जाते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया, जैसे लाइव स्ट्रीमिंग करना, गेमिंग करना, वीडियो एडिटिंग करना और फोटो एडिटिंग करना। आप इसे क्या करना चाहते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जैसे ये कनेक्ट होता है कुछ एडवाइजिंग हमको देखने के लिए मिलती है, तो उसको आपको ऊपर की साइड से हटा देना है।
हो, क्यों उदास बैठे हो मेरे यार?
एडवाइजिंग को हटाने के बाद सिंपली यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन आ जाता है। आप चाहो तो उसको आसानी से यूज़ करके कोई भी दिक्कत और परेशानी आपको नहीं होती है। दोस्तों अगर कोई भी सवाल हो आपका तो कमेंट में जरूर पूछना है, इससे नुकसान कुछ नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।